नमस्कार दोस्तों, मैं तरुण सोलंकी आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल edu mitra पर। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर दबाकर ऑल पर क्लिक कीजिए, जिससे आपको नई नई अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले। दोस्तों, अगर आप नए हो मेरे चैनल पर तो आप सभी वीडियो को सीक्वेंस में देखना। मैंने मैथ का टॉपिक प्रतिशत करवाया है और सेकंड टॉपिक करवा रहा हूं Profit and Loss. तो प्रतिशत में मैंने सात पार्ट करवाए हैं, तो प्रतिशत में मैंने सात पार्ट करवाए हैं। उन सातों पार्टों को आप सीक्वेंस में देखना, पार्ट वन से लेकर पार्ट सेवन तक, तो आपको बेसिक से मैथ समझ आ जाएगी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। Profit and Loss में आज पार्ट फोर्थ स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज का क्वेश्चन नंबर वन। ये क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है आपको? ये कह रहा है एक दुकानदार को एक रुपए में चालीस चॉकलेट बेचने पर चालीस प्रतिशत की हानि होती है, तो बताओ बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने हेतु उसे एक रुपए में कितनी चॉकलेट बेचनी होगी? उसे एक रुपए में कितनी चॉकलेट बेचनी होगी? यह कह रहा है कोई दुकानदार है, वो एक रुपए में चालीस चॉकलेट बेचने पर क्या होती है, उसे चालीस प्रतिशत की हानि होती है। वो कह रहा है तो बताओ बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने हेतु उसे एक रुपए में कितनी चॉकलेट बेचनी होगी? तो देखिए साथियों, इसकी ट्रिक क्या है। ये एक रुपए में चालीस चॉकलेट बेचता है, एक रुपए में चालीस चॉकलेट बेचता है, तब इसे चालीस प्रतिशत की हानि होती है। चालीस की हानि हो गई तो शेष कितना बचा? साठ बचा। सौ से चालीस की हानि हो गई तो चालीस तो हानि हो गई, बचा साठ। अब कह रहा है बीस प्रतिशत लाभ के लिए, तो सौ में बीस को ऐड किया एक सौ बीस, सौ में बीस को ऐड किया एक सौ बीस, साठ एकम साठ, साठ के बाड़े से दो बार, दो के बाड़े से एक बार, ये दो के बाड़े से बीस बार, तो हमारा आंसर आ गया एक रुपए में बीस। तो हम इससे लिखेंगे एक रुपए में बीस चॉकलेट। तो उस दुकानदार को कितनी चॉकलेट बेचनी होगी कि उसे बीस प्रतिशत का लाभ हो जाए? तो उस दुकानदार को एक रुपए में बीस चॉकलेट बेचनी होगी कि उसे क्या हो जाए, बीस प्रतिशत का लाभ हो जाए। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो साथियों देखते हैं आज का सेकंड क्वेश्चन। ये रहा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। यह कह रहा है एक दुकानदार ने एक रुपए में बीस चॉकलेट खरीदी, तो बताओ पच्चीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने हेतु उसे एक रुपए में उसे एक रुपए में कितनी चॉकलेट बेचनी होगी?
तो पिछले सवाल में हमने कैसे किया था, सेम वैसा का वैसा सवाल है ये, तो हम देखते हैं कैसे करते हैं। वो कह रहा है एक रुपए में बीस चॉकलेट खरीदी। कितनी खरीदी? एक रुपए में बीस चॉकलेट खरीदी। हमने लिख दिया एक ऊपर, रुपए ऊपर और क्वांटिटी नीचे, तभी तो आएगा प्राइस कि एक टॉफी का मूल्य कितना था। तो इसे ऐसे ही लिखेंगे, एक रुपया बट्टा बीस चॉकलेट इंटू। तो 25% लाभ प्राप्त करने हेतु उसे एक रुपए में कितनी चॉकलेट बेचनी होगी। तो देखो साथियों, ये जो वैल्यू थी ये कितनी थी, 100% नहीं थी क्या? ये वैल्यू थी 100%। हमें ज्ञात क्या करना है, 125%, यानी कि 25% लाभ। लाभ प्राप्त करने हेतु क्या बेचना होगा, एक रुपए में कितनी चॉकलेट बेचनी होगी। तो ये 25 के बारे से गया 5 बार, ये 25 के बारे से गया 4 बार, ये 5 के बारे से एक बार, ये 4 बार। तो एक ऊपर था ही, 4 और 4 को हमने मल्टीपल किया, गुणा की, तो कितना आ गया 16। तो हमारा आंसर है एक रुपए में 16 चॉकलेट बेचनी होगी। कितनी बेचनी होगी? एक रुपए में 16 चॉकलेट। तो आप इसे नोट कर लीजिए और इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। तो साथियों देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। ये सवाल कह रहा है एक व्यक्ति ने सात रुपए में तीस नींबू खरीदे, तो बताओ बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने हेतु उसे 49 रुपए में कितने नींबू बेचने होंगे? उनचास रुपए में कितने नींबू बेचने होंगे? देखिए कैसे करते हैं इस सवाल को, देखते हैं। सात रुपए में तीस नींबू खरीदे, अब कह रहा है बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने हेतु उसे उनचास रुपए में कितने नींबू बेचने होंगे। तो ये जो सात बट्टा तीस थी ये क्या थी, सौ प्रतिशत वैल्यू। हमारे लिए क्या थी, सौ प्रतिशत वैल्यू। हमें क्या ज्ञात करना है, बीस प्रतिशत लाभ, यानी कि एक सौ बीस, यानी कि एक सौ बीस। अब देखो तीस के बड़े से ये एक बार और तीस के बड़े से ये चार बार, चार के बड़े से ये एक बार और चार के बड़े से ये पच्चीस बार। तो हमारी वैल्यू आ गई सात बट्टा पच्चीस, यानी कि सात रुपए में हमारे अनुसार कितने बेचने चाहिए, पच्चीस नींबू। और वो पूछ रहा कितना है, उनचास रुपए में। तो देखो सात रुपए में बेचने हैं हमारे अनुसार पच्चीस, कब, बीस प्रतिशत लाभ के लिए। अब उनचास रुपए में कितने बेचेगा, तो पच्चीस बटा सात into forty nine into forty nine. तो सात के बड़े से इसे डिवाइड किया तो ये गया सात बार, और सात को जब पच्चीस से हमने मल्टीपल किया, सात को पच्चीस से जब हमने गुणा किया तो हमारा आंसर आ गया एक सौ पिचहत्तर। क्या आया, एक सौ पिचहत्तर। इसे नोट भी कर लीजिए और इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए।
तो साथियों देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। ये कह रहा है एक व्यक्ति ने पांच रुपए में छत्तीस संतरे खरीदे, तो बताओ आठ प्रतिशत लाभ प्राप्त करने हेतु उसे पंद्रह रुपए में कितने संतरे बेचने होंगे? उसे पंद्रह रुपए में कितने संतरे बेचने होंगे? ऐसा सवाल हमने इससे पहले जस्ट किया ही है। तो देखिए इसे कैसे करते हैं। पांच रुपए में छत्तीस संतरे, तो रुपए ऊपर क्वांटिटी नीचे, ये वैल्यू हमारे लिए क्या है सौ, तो सौ प्रतिशत, आठ प्रतिशत लाभ चाहिए तो सौ में ऐड किया तो एक सौ आठ, एक सौ आठ हो गए। अब देखो छत्तीस के बारे से एक बार और ये गया तीन बार, ये गया तीन बार, तो हमारा आंसर है पंद्रह बट्टा सौ। क्या आया? पंद्रह बट्टा सौ। हमें पूछा क्या है, पंद्रह रुपए में कितने संतरे बेचने होंगे, तो हमारा आंसर डायरेक्ट हमारा क्या आ गया, आंसर ही आ गया। कितना आया? पंद्रह रुपए में सौ संतरे बेचने होंगे। पंद्रह रुपए में कितने बेचने होंगे? सौ संतरे बेचने होंगे। यही तो आया। पांच को तीन से गुणा की तो पंद्रह, नीचे सौ था ही, तो पंद्रह रुपए में सौ संतरे बेचने होंगे। तो हमारा सीधा ही आंसर आ गया। अगर आप ऐसा नहीं करते, अगर आप इसको कैलकुलेट आगे तक कर देते हो तो भी हमारा आंसर यही आएगा। तो देखो पांच के बारे से इसे काटा एक बार और ये गया कितनी बार, बीस बार, तो आपका आंसर आया मान लो यहां तक तीन बट्टा बीस। तो वो पूछ रहा है कितना है, पंद्रह रुपए में कितने बेचने होंगे। तो देखो हम तीन रुपए में बेच रहे हैं बीस, तो पंद्रह रुपए में कितने बेचेंगे, बीस अपॉन में थ्री इंटू पंद्रह, तीन के बड़े से एक बार, ये तीन के बड़े से पांच बार, तो कितना हुआ, बीस को पांच से गुणा की तो कितना हुआ सौ। तो हमारे अनुसार पंद्रह रुपए में कितने बेचने होंगे, सौ। अभी भी हमारा कितना आ रहा था, पंद्रह रुपए में सौ। तो कैलकुलेशन उसमें थोड़ी लंबी चली जाती, और यहां पर अगर कैलकुलेशन को आपको पता चल रहा था कि पांच को तीन से गुणा करें हमारा आ रहा है पंद्रह, नीचे सौ बचा हुआ था, तो हमारा आंसर आ गया पंद्रह रुपए में सौ। दोस्तों अभी तक भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कीजिए, जिससे आपको नई नई अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो आप इसे नोट भी कर लीजिए और आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। तो साथियों देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। ये कह रहा है एक दुकानदार ने चार रुपए में पांच के भाव से कुछ पेंसिल खरीदी तथा उन्हें पांच रुपए में तीन के भाव से बेच दी, तो बताइए उसे कितने प्रतिशत लाभ या हानि हुई। तो वो कह रहा है कि चार रुपए में पांच के भाव से कुछ पेंसिल खरीदी थी और पांच रुपए में तीन के भाव से उसे बेच दी, तो हमें बताना है प्रतिशत लाभ या हानि बतानी है। तो देखिए एक साइड लिखते हैं हम सीपी यानी कि कॉस्ट प्राइस यानी कि क्रय मूल्य, और दूसरी साइड लिखते हैं हम सेलिंग प्राइस यानी कि विक्रय मूल्य।
तो कॉस्ट प्राइस क्या है? चार रुपए में पांच के भाव से, तो रुपए ऊपर क्वांटिटी क्या है? पांच, यानी कि चार रुपए में पांच के भाव से। पिछले सवाल में हमने ऐसे ही किया था, रुपए को ऊपर रखा था और क्वांटिटी को नीचे। बेचा किस भाव से, सेलिंग किस भाव से किए? पांच रुपए में तीन के भाव से, पांच रुपए में तीन के भाव से। अब देखो पांच और तीन का एलसीएम क्या आ रहा है? पंद्रह, पंद्रह ही तो आ रहा है, पंद्रह। पांच से पंद्रह को डिवाइड किया तीन हुआ, चार को तीन से गुणा बारह, तीन से पंद्रह को डिवाइड किया पांच बार, और पांच की पांच से गुणा पच्चीस, पच्चीस आ रहा है कि हमने खरीदी तो कितने में थी? बारह रुपए में, और उस वस्तु को बेचा कितने में? पच्चीस रुपए में। अब समझ आ गया आपको सवाल कि हमने वो वस्तु खरीदी तो कितने में थी? बारह में, और वस्तु बेची कितने में? पच्चीस में। तो इनका अंतर कितने का आ रहा है? इनका अंतर कितने का आ रहा है? तेरह का। हमारे अनुसार क्या हो रहा है? तेरह का फायदा हो रहा है कि बारह वाली वस्तु को हमने पच्चीस में बेच दिया, तो हमारे अनुसार तेरह का फायदा, हमारे अनुसार तेरह रुपए का फायदा कहां से? क्रय मूल्य से होता है। तो क्रय मूल्य कितना है? बारह अपॉन में बारह इंटू प्रतिशत के लिए सौ। तो ये क्या है? लाभ ही तो है। तो इसको सोल्व करते हैं तो हमारा क्या आएगा? तेरह सौ अपॉन में बारह। तो इसे आगे सोल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा एक सौ आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत का लाभ। तो हमारा आंसर क्या आएगा? एक सौ आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत का लाभ। ये लाभ प्रतिशत है, याद रखना। तो लाभ बराबर क्या हुआ? एक सौ आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत का लाभ। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। ये क्वेश्चन कह रहा है एक दुकानदार ने सात रुपए में दस के भाव से कुछ सेब खरीदी तथा उन्हें दस रुपए में तेरह के भाव से बेच दी। दस रुपए में तेरह के भाव से बेच दी, तो बताइए उसे कितने प्रतिशत लाभ या हानि हुई। ये कह रहा है कि सात रुपए में दस के भाव से क्या खरीदी थी? कुछ सेब खरीदी थी और उन्हें दस रुपए में तेरह के भाव से बेच दी। तो हमें बताना है कितने प्रतिशत लाभ या हानि हुई। क्या था वैसा का वैसा सवाल है ये, इसलिए हम इसे उसी तरीके से सॉल्व करते हैं। तो इस साइड आ गया कॉस्ट प्राइस यानी कि सीपी, और इस साइड आ गया सेलिंग प्राइस यानी कि एसपी। तो कॉस्ट प्राइस क्या है? सात रुपए में दस के भाव से, और सेलिंग प्राइस क्या है? दस रुपए में तेरह के भाव से। यही तो है, यही है। इसका एलसीएम लेते हैं, क्या आ रहा है? एक सौ तीस का। कितना है? एक सौ तीस का।
तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तो सात की गुणा की तेरह से, तो सात त्रि इक्कीस का एक दो, सात एकम सात और एक नौ, नाइन्टी वन। तेरह से ये कटा एक सौ तीस, दस हुआ, दस की दस से गुणा सौ, दस की दस से गुणा सौ। हमारे अनुसार 91 वाली वस्तु को हमने 100 रुपए में सेल कर दी, हमने 100 रुपए में बेच दी, तो हमारे अनुसार कितना फायदा हुआ, हमारे अनुसार कितना फायदा हुआ, नौ रुपए का। हमारे अनुसार कितना फायदा हुआ, नौ रुपए का, तो नौ रुपए का फायदा हुआ। कहां से हुआ, क्रय मूल्य से। क्रय मूल्य कितना है, 91, तो अपॉन में 91, प्रतिशत के लिए 100, प्रतिशत के लिए क्या करेंगे 100, तो हमारा आंसर आएगा 900 अपॉन में 91 प्रतिशत क्या है लाभ। तो हमारी कॉस्ट प्राइस तो क्या थी, सात रुपए में दस के भाव से, और सेलिंग प्राइस क्या थी, दस रुपए में तेरह के भाव से। तो हमने दस और तेरह का एलसीएम लिया, 130 आया, तो 130 को 10 से काटा तो जीरो से जीरो कैंसिल, तो तेरह, तेरह और सात की हमने जब गुना की तो आया 91, यानी कि इक्यानवे। तेरह को 130 से काटा दस बार, दस की दस से गुना की 100, तो हमारे अनुसार रुपए में फायदा हो रहा है नौ रुपए का, हमारे अनुसार रुपए में फायदा हो रहा है नौ रुपए का। तो प्रतिशत में देखते हैं कितना हो रहा है, तो रुपए में नौ, कहां से, क्रय मूल्य कितना था 91, तो अपॉन में 91, प्रतिशत ज्ञात करें इंटू सौ, तो आ गया 900 अपॉन में 91 प्रतिशत क्या है लाभ। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। ये कह रहा है एक दुकानदार ने तीन रुपए में पांच के भाव से कुछ टॉफियां खरीदी तथा उन्हें सात रुपए में दस के भाव से बेच दी, जिससे दुकानदार को तेरह रुपए का लाभ प्राप्त हुआ। तो बताओ उसने कितनी टॉफियां खरीदी या बेची, हमें ये बताना है। तो फिर वही कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस, तो उसने खरीदी कितनी थी तीन रुपए में पांच के भाव से, और बेची कितनी थी सात रुपए में दस के भाव से। तो इसका एलसीएम क्या आ रहा है दस ही तो आ रहा है, कितना आ रहा है दस, पांच से दस गया दो बार, तीन दूनी छह, दस से दस गया एक बार, बचा सात। तो देखो, तो देखो दोस्तों, हमारे अनुसार, हमारे अनुसार उसे प्रॉफिट हो रहा है एक रुपए का, हमारे अनुसार उसे फायदा कितना हो रहा है एक रुपए का, क्योंकि छह वाली वस्तु को उसने कितने में बेचा सात में, तो छह वाली वस्तु को जब सात में बेचा तो कितने का अंतर है एक का, तो एक का अंतर क्या है फायदा ही तो है।
लेकिन हमें वो पूछ क्या रहा है, इस बार प्रतिशत लाभ नहीं पूछ कर क्या पूछ रहा है, कितनी वस्तुएं खरीदी या बेची, कितनी वस्तुएं खरीदी या बेची। देखो इसको कैसे करते हैं, तो दोस्तों इसे कैसे करते हैं देखते हैं। ये कह रहे हैं, हम कह रहे हैं हमारे अनुसार एक का फायदा हुआ, लेकिन वो कह रहा है तेरह का फायदा हुआ। हम कह रहे हैं हमें एक का फायदा हुआ, वो कह रहा है तेरह का फायदा हुआ। हम कह रहे हैं हमने दस वस्तुएं खरीदी, क्योंकि हमने जो एलसीएम लिया था, हमने जो एलसीएम लिया था वो वस्तुओं की संख्या को प्रेजेंट करता है, वो वस्तुओं की संख्या को क्या कर रहा है, दर्शाता है। एग्जैक्ट संख्या नहीं होती, वो संख्या को क्या कर रहा है, प्रेजेंट कर रहा है। जो एलसीएम आएगा ना आपको, वो जो एलसीएम आएगा आपका वो उस संख्या को क्या करेगा, प्रेजेंट करेगा। तो हम कह रहे हैं हमने दस वस्तुएं खरीदी, तो उसका फायदा तेरह का, हमारा एक का इंटू दस, तो आ गया एक सौ तीस। क्या आ गया एक सौ तीस, कि उसने एक सौ तीस वस्तुएं खरीदी थी और एक सौ तीस ही वस्तुएं बेची थी, तो वस्तुओं की संख्या कितनी आ गई, एक सौ तीस। तो हमने यहां तक तो पिछले सवाल की तरह ही किया था, लेकिन यहां पर वो कह रहा है हमें तेरह का फायदा हो रहा है और हम कह रहे हैं एक का। तो हम इसे ऐसे भी कर सकते हैं कि क्वेश्चन की वैल्यू ऊपर और हमारी वैल्यू नीचे, इनटू याद क्या करना है, संख्या। हमने क्या मानी थी, ट्रॉफियों की संख्या दस, हमारा एलसीएम क्या आया था, दस ही तो आया था, तो वो संख्या को प्रेजेंट कर रहा है दस, तो एक सौ तीस हो रहा था। चाहे कैसे ही करो, आपका आंसर हमेशा एक सा आएगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो दोस्तों अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। तो देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपके सामने। ये कह रहा है एक दुकानदार ने आठ लीटर शुद्ध दूध में एक लीटर पानी मिलाकर उसे शुद्ध दूध के क्रय मूल्य पर बेच दिया, तो दुकानदार का लाभ प्रतिशत होगा। तो हमें क्या पूछ रहा है, लाभ प्रतिशत कितना होगा। आठ लीटर जो दूध था उसमें क्या मिला है, एक लीटर पानी, तो मिश्रण हो गया नौ लीटर का। तो वो क्या बेच रहा है, नौ लीटर को ही तो बेचेगा, वो नौ लीटर को बेचेगा और बेचेगा किस भाव से, क्रय मूल्य पर, जो उसका क्रय मूल्य था उस पर बेच दिया। तो बताओ अगर वो आठ लीटर दूध को क्रय मूल्य पर बेचता जिस मूल्य में खरीदा है तो उसको होता लॉस, लेकिन वो नौ लीटर दूध को बेच रहा है क्योंकि पानी मिला दिया तो दूध में वो पानी नहीं है, अब क्या माना जाएगा, वो दूध माना जाएगा। तो जो नौ लीटर मिश्रण है दूध पानी का उसको क्रय मूल्य पर बेच रहा है तो उसे फायदा होगा। कहां से होगा, एक लीटर पानी वाले तो उसे क्या होगा, फायदा होगा। तो उसे हो रहा एक का फायदा, कहां से, पानी से। और क्या कह रहा है, क्रय मूल्य पर बेच दिया, तो हमारे अनुसार क्रय मूल्य कितना था, आठ था, आठ लीटर इंटू प्रतिशत के लिए सौ, प्रतिशत के लिए सौ, आठ को इससे डिवाइड किया तो कितना आ रहा है, बारह दशमलव पांच प्रतिशत का लाभ। क्या आ रहा है, बारह दशमलव पांच प्रतिशत का लाभ। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
दोस्तों, मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, और कोई भी आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। और मेरी मेल आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहां पर भी आप मेल कर सकते हो। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि मुझे हौसला मिलता रहे। आप अपना प्यार और विश्वास मुझ पर इसी तरह बनाए रखें और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करते रहे, जिससे मैं नए-नए वीडियो बनाने के लिए प्रेरित होता रहूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.